हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Amroha classes में। प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। काफ़ी बच्चे कमेंट आ रहे थे, सर जीएस अच्छे से कंप्लीट करा दीजिए, क्योंकि आप सभी जानते हैं मैं आपको रीजनिंग दो बार अच्छे से कंप्लीट करा चुका हूँ। किसी बच्चे को एग्जाम में जाकर रीजनिंग परेशान नहीं करती है। और मैथ्स भी हम लगभग कंप्लीट कर ही चुके थे, तीन से चार चैप्टर रह गए थे, बट मैं दोबारा से आपको मैथ्स अच्छे से कंप्लीट कराने वाला हूँ, तो उसके लिए आपको परेशान नहीं होना है। जीएस हमने बिल्कुल नहीं पढ़ा था, तो इसमें ज़्यादा बच्चों को दिक्कत आती थी, तो मैं आपको जीएस बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाने वाला हूँ। चाहे आप बच्चे यूपी पुलिस की या यूपीएसआई की किसी की भी तैयारी कर रहे हो, या एसएससी का कोई भी एग्जाम हो, चाहे ssc gd का एग्जाम हो, रेलवे का कोई भी एग्जाम जैसे आरपीएफ या टेक्नीशियन कोई भी एग्जाम हो, या बच्चे दिल्ली पुलिस का एग्जाम हो, आप देखेंगे जीएस लगभग सब में एक सी पूछी जाती है। क्या होता है बच्चे, यूपी पुलिस का थोड़ा पोर्शन अलग होता है क्योंकि इसमें यूपी के क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। तो इसके लिए मैं आपको अलग से प्लेलिस्ट बना दूंगा, एक यूपी की स्पेशल क्लास चला दूंगा यूपी जीके की, ठीक है। तो वो आपको पढ़ लेनी है और कुछ भी अलग नहीं है। यूपी जीके बस आपको इतना पढ़ना होगा अगर आप यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं या यूपीएसआई की तैयारी कर रहे हैं तब, ठीक है। तो आज हम बच्चे हिस्ट्री पढ़ेंगे, इतिहास एक ही वीडियो में बहुत अच्छे से कंप्लीट करने वाले हैं, क्योंकि आपको किस तरीके से पढ़ना है, अगर आप रणनीति बना के तैयारी करेंगे तभी एग्जाम निकाल पाएंगे। जैसे आप हिस्ट्री देखेंगे, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप यूपी पुलिस की, ssc gd की, आरपीएफ की, आप प्रीवियस पेपर देखिए उसमें हिस्ट्री के कितने क्वेश्चन पूछे गए थे। आप देखेंगे हिस्ट्री के, अगर आप यूपी पुलिस देखेंगे तो दो से तीन क्वेश्चन, दो से तीन क्वेश्चन से ज़्यादा नहीं पूछे थे, ठीक है। ssc gd देखेंगे वहाँ भी बच्चे इतने ही क्वेश्चन, दिल्ली पुलिस देखेंगे तो इसमें ज़्यादा मिल सकते हैं क्योंकि यहाँ पर बच्चे कितने पचास क्वेश्चन जीके के पूछे जाते हैं। और यहाँ भी आरपीएफ में पचास क्वेश्चन, तो यहाँ पे पाँच से छः, पाँच से छः क्वेश्चन आपको हिस्ट्री के मिल सकते हैं। तो अब इनके लिए आप क्या करते हैं, किसी का भी कोर्स खरीद लेते हैं और उसकी हिस्ट्री की, केवल हिस्ट्री के साठ वीडियो होती हैं, साठ से सत्तर वीडियो, उनको देखना शुरू करते हैं और आप याद भी नहीं रख पाते चीज़ों को, जो आसान चीज़ें होती हैं वो भी हम गलत कर देते हैं, ठीक है। तो हमको इतना फालतू नहीं पढ़ना, हम साठ वीडियो ना देख के केवल जो मैं आपको एक वीडियो करा रहा हूँ इसको आपको अच्छे से देख लेना है और हिस्ट्री की बिल्कुल टेंशन आपको खत्म हो जाएगी। हिस्ट्री बिल्कुल आपको नहीं पढ़नी है, जो चीज़ हमारे एग्जाम में ज़्यादा पूछी जाती है उसको हम डिटेल में कवर करेंगे, आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना। जैसे पॉलिटी है तो उसको हम बहुत डिटेल में कवर कर रहे होंगे, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्टडी के उसको भी हम अच्छे से कंप्लीट कर रहे होंगे। बस जो मैं आपको प्लेलिस्ट बना रहा हूँ जीके के लिए उसको आपको अच्छे से कंप्लीट करना है। और पीडीएफ आपको एक बच्चे नीचे जब आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको एक चैनल मिल जाएगा, ठीक है, व्हाट्सअप चैनल, आप उसको ज्वाइन कर लेंगे, वहां पर आपको पीडीएफ मिलती रहेगी और टेलीग्राम का लिंक भी है और एक नंबर दे रखा है, अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो उस पर आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। क्लियर है? तो बच्चे जो क्लास में आपको एक बार आपको अच्छे से देखनी है, फिर पीडीएफ आपको पढ़ लेनी है और हिस्ट्री की टेंशन आपको बिल्कुल नहीं लेनी है। आप देखेंगे जितने क्वेश्चन यहाँ से आपके एग्जाम पूछे जाएंगे सब इसी क्लास से होंगे। ठीक है बच्चे, तो चलते हैं क्लास शुरू कर लेते हैं। वन लाइनर क्वेश्चन है और आपको क्लास में ही याद करने का प्रयास करना है। ठीक है, सबसे प्राचीन वेद अगर आपसे पूछा जाए तो आप ऋग्वेद को कहेंगे। भारतीय संगीत का जनक बच्चे आपसे पूछा है तो कौन सा वेद है? सामवेद को कहेंगे। गद्य एवं पद्य वाला वेद अगर आपसे पूछा है तो यजुर्वेद को कहेंगे। तंत्र मंत्र वाला वेद बच्चे आपसे जादू टोने वाला वेद पूछा है तो अथर्ववेद को कहेंगे। सबसे प्राचीन पुराण आपसे पूछा है तो मत्स्य पुराण को कहेंगे। पुराणों के रचयिता अगर आपसे पूछा है लोमहर्ष या उग्रश्रवा, आपको कोई भी एक भी ऑप्शन मिल सकता है, दोनों ऑप्शन में दे सकता है। स्मृति ग्रंथों में सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक कौन सा है? मनुस्मृति। सिंधु सभ्यता की लिपि थी भाव चित्रात्मक। इतिहास का पिता कहा जाता है हेरोडोटस को। नेक्स्ट देखेंगे, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय था कृषि। सर्वप्रथम पालतू पशु बनाया गया कुत्ता। सिंधु सभ्यता की प्रमुख विशेषता क्या थी? नगर योजना। सिंधु सभ्यता थी आद्य ऐतिहासिक यह कांस्ययुगीन। सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह था लोथल, जो गुजरात में है। सिंधु सभ्यता का सर्वमान्य काल 2350 से 1750 ईसा पूर्व। हड़प्पा स्थित है रावी नदी के तट पर पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिले में। मोहनजोदड़ो स्थित है सिंधु नदी के तट पर पाकिस्तान के लरकाना जिले में। मोहनजोदड़ो से प्राप्त प्रमुख स्मारक व्रत स्नानघर। हड़प्पावासी किसके बारे में नहीं जानते थे? लोहे के। हड़प्पा के उत्खननकर्ता थे राय बहादुर साहनी 1921 ईस्वी। सिंधु सभ्यता की प्रमुख फसल थी गेहूं और जौ। आर्य लोग सर्वप्रथम बसे थे पंजाब एवं अफगानिस्तान में। आर्य मूल निवासी थे मध्य एशिया के। आर्यों के सर्वाधिक प्रिय देवता थे इंद्र। आर्यों का प्रिय पशु था घोड़ा। वैदिक सभ्यता में तांबे को कहा जाता था लोहित अयस्क। बच्चे इस तरीके से वन लाइनर बहुत आसानी से याद भी कर पाएंगे और डायरेक्ट ही आपको क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, और बहुत आसानी से ये चीज़ें जब एक आध बार हम इसको देख लेते हैं तो हमारे चीज़ें याद रह जाती हैं और जब हम एग्जाम में क्वेश्चन देखते हैं तो आराम से टिक कर देते हैं। अब बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्यमेव जयते लिया गया है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। ऑप्शन है मुंडक उपनिषद मिलेगा, आप एकदम देखते ही टिक कर देंगे। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आपसे पूछा जाएगा योग दर्शन के प्रवर्तक कौन थे? जब आपको जिस ऑप्शन में पतंजलि मिलेगा उसको आप टिक कर देंगे तो बहुत आसान होता है, वन लाइनर क्वेश्चन हम आसानी से याद कर पाते हैं। तो मैं इसी तरीके से आपको सभी सब्जेक्ट कंप्लीट कराने वाला हूँ। जितने भी स्टैटिक का पोर्शन है, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हो सकती हैं उन सभी को एक प्लेलिस्ट बना रहा हूँ। उसमें आपको बस पढ़ना है जीएस और आपको फालतू चीज़ें कुछ नहीं पढ़नी, और जो आपका सब्जेक्ट है उसमें मेहनत कीजिए। आप कोशिश कीजिए रीजनिंग में एक क्वेश्चन आपका ना कटे, कोशिश कीजिए मैथ्स में एक क्वेश्चन ना कटे, कोशिश कीजिए बच्चे जो ये सब्जेक्ट हैं जिसमें हम पूरे में से पूरा स्कोर कर सकते हैं उनमें आप क्वेश्चन मत कटन दीजिए। क्लियर है? अब बच्चे आपसे पूछा जाएगा सांख्य दर्शन के प्रवर्तक थे कपिल, न्याय दर्शन के गौतम, पूर्व मीमांसा दर्शन के जैमिनी, महाभारत का पुराना नाम क्या था? जय संहिता, शून्यवाद के प्रतिपादक नागार्जुन, महावीर का जन्म हुआ था कुंडनग्राम वैशाली, कब बच्चे? 540 ईसा पूर्व में। महावीर ने अपना उपदेश दिया था किस भाषा में? प्राकृत भाषा में। ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। महावीर ने अपना उपदेश किस भाषा में दिया था? जैन धर्म के दो संप्रदाय थे, कौन कौन से? श्वेतांबर और दिगंबर। प्रथम जैन सभा 322 ईसा पूर्व हुई थी, कहाँ? पाटलिपुत्र में। किसके समय पूछा जा सकता है? चंद्रगुप्त मौर्य के समय। किसके समय? चंद्रगुप्त मौर्य के समय। दूसरी जैन सभा 512 ईस्वी संपन्न हुई थी, कहाँ? वल्लभी गुजरात में। बच्चे अगर आपसे पूछे इसका अध्यक्ष कौन थे तो आप याद रखेंगे। जैन धर्म के त्रिरत्न हैं सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। महावीर के प्रथम अनुयायी थे जमाली, जो कौन थे? महावीर के दामाद थे। खजुराहो में जैन मंदिर का निर्माण किया था चंदेल शासक ने। जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास ज्ञात होता है कल्प सूत्र से। महावीर के जीवन कृत्यों का विवरण मिलता है भगवती सूत्र में। जैन साहित्य को कहा जाता है आगम। गौतम बुद्ध का जन्म कब बच्चे? पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। कहाँ? लुम्बिनी कपिलवस्तु, लुम्बिनी कपिलवस्तु में। बुद्ध द्वारा गृह त्याग को कहा जाता है महाभिनिष्क्रमण। बुद्ध के प्रथम गुरु थे अलार कलाम। बुद्ध द्वारा दिया गया प्रथम उपदेश कहाँ दिया गया था? सारनाथ में। बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश, ये क्वेश्चन बार बार पूछा था, कहाँ दिया था? सारनाथ में। वो क्या कहलाया? धर्म चक्र प्रवर्तन। बुद्ध के उपदेश की भाषा थी पाली। बच्चे बुद्ध की क्या थी? पाली थी। क्या थी? पाली। याद रखेंगे, बार बार क्वेश्चन ये पूछा जाता है।
बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दिए थे श्रावस्ती कौशल में। बुद्ध की मृत्यु कहा जाता है, बुद्ध की मृत्यु क्या कहा जाता है? महापरिनिर्वाण। क्या कहा जाता है? महापरिनिर्वाण। गो सॉरी बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली, बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली प्रथम महिला गौतमी। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न हैं बुद्ध, धम्म और संघ। अब बच्चे इस सारणी से क्वेश्चन फंसने की पूरी संभावना रहती है। बौद्ध सभाएं, बौद्ध संगीतियां, प्रथम बौद्ध संगीति, द्वितीय बौद्ध संगीति, तृतीय बौद्ध संगीति और चतुर्थ बौद्ध संगीति। प्रथम कब हुई थी? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, द्वितीय तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व, तृतीय दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व और चतुर्थ प्यारे बच्चे ये तो आपसे ये ये नहीं पूछा जाता, आपसे क्या पूछा जाता है? प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी, द्वितीय बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी, तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी, चतुर्थ बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी और किसके शासनकाल में या इसके अध्यक्ष कौन थे। इस तरीके से आपसे क्वेश्चन बनता है। तो आप याद रखेंगे, ट्रिक से याद रखने की कोशिश करेंगे। प्रथम कहाँ हुई थी? राजगृह, द्वितीय वैशाली, तृतीय पाटलिपुत्र और चतुर्थ कुंडलवन कश्मीर में। तो कैसे याद करने का प्रयास करेंगे, ये पूछा जाता कहाँ हुई थी, प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी, द्वितीय कहाँ हुई थी, इस तरीके से। तो आप यार राजा वैशाली को पटाकर कश्मीर ले गया, कैसे याद रखेंगे? राजा मतलब राजगृह, वैशाली को मतलब वैशाली, पटाकर मतलब पाटलिपुत्र, कश्मीर ले गया मतलब कश्मीर कुंडलवन। ये आप याद हो जाएगा आराम से, आप आसानी से बता पाएंगे प्रथम कहाँ हुई थी, द्वितीय कहाँ हुई थी, तृतीय कहाँ हुई थी, चतुर्थ कहाँ हुई थी। अब किसके शासनकाल में प्रथम बौद्ध संगीति जो हुई थी राजगृह में, वो किसके शासनकाल में आपसे ये पूछा सकता है। तो आप कहेंगे सर अजात शत्रु के। किसके? अजात शत्रु, द्वितीय कालाशोक, तृतीय अशोक, चतुर्थ कनिष्क के शासनकाल में। क्लियर बच्चे? अगर आपसे अध्यक्ष पूछे तो याद रखेंगे, अध्यक्ष भी आपको याद याद होने चाहिए। महाकश्यप, सभाकामी, मोगलीपुत्र, या आपको मिल सकता है प्यारे बच्चे बसुमित्र मिल सकता है। क्लियर है? तो आप इस तरीके से याद रखेंगे, आराम से ये चीजें याद हो जाएंगी। एक क्वेश्चन बनने के पूरे पूरे चांस रहते हैं आप किसी भी एग्जाम में बैठ रहे हो। तो उम्मीद करता हूं आपके अभी याद हो गए होंगे, नहीं है तो प्यारे बच्चे स्क्रीनशॉट लेकर रखिए, जब भी कहीं जा रहे हो तो एक बार जरूर देख लीजिए, आपके चीजें याद हो जाएंगी। नेक्स्ट देखेंगे, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे ऋषभदेव। जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर मतलब चौबीसवें महावीर। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक मखलीपुत्र गोशाल।
इस्लाम जगत में खलीफा पद 1924 ईस्वी में समाप्त करने वाला शासक कौन था? मुस्तफ़ा कमाल पाशा। हिजरी संवत का आरंभ हुआ था 622 ईस्वी में। ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया था 33 ईस्वी में। अजातशत्रु का उपनाम था कुणिक। पाटलिग्राम का संस्थापक था उदयन। सिकंदर और पोरस के बीच के युद्ध को कहा जाता है। सिकंदर और पोरस के बीच जो बच्चे युद्ध हुआ था उसे क्या कहा जाता है? हाइडे स्पीच का युद्ध। हाइडे स्पीच का युद्ध। सिकंदर ने भारत विजय अभियान शुरू किया 326 ईसा पूर्व में। हर्यक वंश का संस्थापक बिंबिसार। हर्यक वंश का संस्थापक था बच्चे बिंबिसार। चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म की शिक्षा ली थी किससे? भद्रबाहु से। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व में हुई थी श्रवण बेलगोला में, जो कहाँ है? कर्नाटक में। बिंदुसार को कहा जाता है। प्यारे बच्चे, बिंदुसार को क्या कहा जाता है? अमित्रघात। भारत में शिलालेख, भारत में शिलालेख का प्रचलन शुरू किया था अशोक ने। कौशाम्बी अभिलेख को कहा जाता है रानी का अभिलेख। बच्चे इंपोर्टेंट है, पूछा जाता है रानी का अभिलेख किसे कहा जाता है? कौशाम्बी अभिलेख को कहा जाता है। अशोक का सबसे लंबा अभिलेख सातवां अभिलेख। अशोक का नाम अशोक जो मिलता है, अशोक का नाम अशोक मिलता है किस अभिलेख में? मस्की एवं गुर्जरा अभिलेख में। मस्की एवं गुर्जरा अभिलेख में। नंद वंश का अंतिम शासक था घनानंद। नंद वंश का अंतिम शासक बच्चे कौन था? घनानंद। अशोक ने बौद्ध धर्म की शिक्षा ली थी उपगुप्त से। किससे? उपगुप्त से। ध्यान रखेंगे, अगर पूछे अशोक ने बौद्ध धर्म की शिक्षा किससे ली थी? उपगुप्त से। अगर आपसे पूछे चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म की शिक्षा किससे ली थी, तो आप कहेंगे भद्रबाहु से। ठीक है, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। आगे देखेंगे, सांची का स्तूप बनवाया था अशोक ने। अशोक ने धम्म स्वीकार किया था कलिंग युद्ध। कलिंग युद्ध कब हुआ था? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व। इसके बाद अशोक ने धम्म स्वीकार कर लिया था। ठीक है, इसके बाद श्रीनगर का संस्थापक अशोक। मौर्य वंश का अंतिम शासक बृहद्रथ था। क्लियर। नेक्स्ट देखेंगे, शुंग वंश का संस्थापक पुष्यमित्र शुंग। भरहुत स्तूप को बनवाया था पुष्यमित्र शुंग ने। सर्वप्रथम चांदी के सिक्के का प्रचलन किया था सातवाहन शासक ने। सातवाहन सातवाहनों की प्रमुख स्थापत्य कृतियां कार्ले का चैत्य, अमरावती, कला का विकास तथा अजंता एलोरा का निर्माण। भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी किए थे, बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है। यूनानियों ने। कनिष्क का राजकवि अश्वघोष, कनिष्क के राजवेद चरक द्वारा लिखी गई पुस्तक चरक संहिता। भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता है? नागार्जुन को। ठीक है, ये क्वेश्चन बन सकता है। सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था? नागार्जुन। क्लियर? आगे देखेंगे। कला की गंधार शैली तथा मथुरा शैली का विकास हुआ था कनिष्क के शासनकाल में। किसके? कनिष्क के शासनकाल में। गुप्त वंश का संस्थापक श्रीगुप्त। समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था हरिसेन। समुद्रगुप्त का दरबारी कवि कौन था बच्चे? हरिसेन। चंद्रगुप्त सेकंड के शासनकाल में भारत आने वाला चीनी यात्री था फाहियान। नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कुमारगुप्त। नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक बार बार पूछा जाता है कौन है? कुमारगुप्त। गुप्त वंश का अंतिम शासक था भानुगुप्त। चंद्रगुप्त सेकंड के शासनकाल में संस्कृत के प्रसिद्ध कवि थे कालिदास। चंद्रगुप्त सेकंड के दरबारी आयुर्वेदाचार्य थे धन्वंतरी। नेक्स्ट देखेंगे। गुप्त काल में विष्णु शर्मा द्वारा लिखित पुस्तक जो बाइबल के बाद विश्व में दूसरा स्थान रखती है, पंचतंत्र। क्वेश्चन बन सकता है पंचन पंचतंत्र किस भाषा में है? संस्कृत में। किसमें बच्चे? संस्कृत में। बस आपसे इतनी सी रिक्वेस्ट रहेगी बच्चे, अगर आपको लगता है आपका यहाँ से पढ़ के सिलेक्शन हो सकता है, आपकी चीज़ें समझ आ रही हैं, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। ठीक है, अगर आपको लगता है कि यहाँ से पढ़ के सिलेक्शन नहीं हो सकता तो आप जाकर कहीं से भी पढ़ सकते हैं, बस विश्वास ज़रूर रखना है। आप जहाँ से भी पढ़ें उस पर विश्वास ज़रूर करें, जब भी आप सिलेक्शन ले सकते हैं। बच्चे अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को लाइक जरूर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। ठीक है, क्योंकि मैं आपसे बहुत पहले से कहता आ रहा हूँ बच्चे, मैं आपको मैथ्स भी पढ़ाना बहुत अच्छे तरीके से मैथ्स पढ़ाना जो बिल्कुल जीरो वाला बच्चा है तो वो डिजिटल बोर्ड पर ही संभव हो पाएगा बहुत डिटेल में, क्योंकि इस तरीके से चीज़ों को डिटेल में नहीं पढ़ाया जा सकता, खासकर मैथ्स और रीजनिंग को। जीएस तो इस तरीके से पढ़ सकते हैं पर इसको भी और डिटेल में नहीं पढ़ सकते। तो बस आपसे इतनी सी रिक्वेस्ट है, जहां भी शेयर कर सकते हैं वीडियो को शेयर जरूर करना। क्लियर है बच्चे? नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, सर्वप्रथम बताया था आर्यभट्ट ने। किसने बच्चे? आर्यभट्ट ने। पुराणों की रचना हुई थी गुप्त काल में। भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है गुप्त काल को। मंदिर निर्माण एवं दशमलव प्रणाली का जन्म हुआ था गुप्त काल में। गुप्त काल के खगोलविद थे बराहमिहिर। स्कंदगुप्त के शासनकाल में आक्रमण हुआ था हूणों का। कालीबंगा की खोज उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में की थी अमलानंद घोष ने। बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक है घोड़ा। हर्षवर्धन के प्रसिद्ध दरबारी कवि थे बाणभट्ट, हर्षचरित के लेखक। आपसे क्वेश्चन यही पूछा सकता है, हर्षचरित के लेखक कौन है? ठीक है, तो बाणभट्ट कहेंगे। चीनी यात्री ह्वेनसांग भारत आया था किसके शासनकाल में? हर्षवर्धन के शासनकाल में। दस कुमार चरित के लेखक दंडी दरबारी कवि थे नरसिंह वर्मन प्रथम के। आपसे क्वेश्चन बन सकता है, दस कुमार चरित के लेखक कौन है? आप कहेंगे सर दंडी। क्लियर। कांची के कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था नरसिंह वर्मन द्वितीय ने। महाबलीपुरम के एकात्मक रथों का निर्माण करवाया था नरसिंह वर्मन प्रथम। किस वंश के थे ये? पल्लव वंश के। एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करता कृष्ण प्रथम था राष्ट्रकूट वंश के। पल्लवों की राजधानी बार बार पूछी जाती है कांची। एलोरो एवं एलिफेंटा कहाँ है ये? महाराष्ट्र में। गुहा मंदिर का निर्माण हुआ था राष्ट्रकूट के समय। मिताक्षरा नामक ग्रंथ के रचनाकार विज्ञानेश्वर। नेक्स्ट देखेंगे, ऐहोल अभिलेख का संबंध पुलकेशिन सेकंड से है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना वेरी इंपॉर्टेंट है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना धर्मपाल ने, जो पाल वंश ने, किसके थे? पाल वंश के। धर्मपाल किसके थे? पाल वंश के। पृथ्वीराज रासो वेरी इंपॉर्टेंट है के रचयिता थे चंद्रबरदाई। भीम प्रथम के शासनकाल में सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया महमूद गजनी ने 1025 ईस्वी। माउंट आबू पर्वत जो कहाँ है? राजस्थान में। पर दिलवाड़ा जैन मंदिर बनवाया था किसने? भीम प्रथम के सामंत विमल ने। 1518 ईस्वी में राणा सांगा एवं इब्राहिम लोदी के बीच युद्ध हुआ था खतौली का युद्ध। कौन सा युद्ध था? खतौली का युद्ध। आपसे क्वेश्चन बन सकता है खतौली का युद्ध कब हुआ था? 1518 ईस्वी में। किसके बीच? राणा सांगा एवं इब्राहिम लोदी के बीच।
अरबों ने भारत पर पहला सफल आक्रमण किया था मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में। किसके? मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में। अलबरूनी, फिरदौसी, उतबी तथा फरूखी थे। कौन थे? महमूद गजनी के दरबार में। कहाँ थे? महमूद गजनी के दरबार में। गुलाम वंश की स्थापना 1206 में की गई थी। क्वेश्चन बन सकता है, गुलाम वंश की स्थापना कब की गई थी? 1206 में। किसने की थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। कुतुब मीनार की नींव डाली थी। नींव जो डाली थी बच्चे वो किसने डाली थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त करने वाला था बख्तियार खिलजी। कौन था? बख्तियार खिलजी। कुतुब मीनार के निर्माण कार्य को पूरा करवाया था इल्तुतमिश ने। नींव किसने डाली थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। टोपी सीकर अपना जीवन निर्वाह करने वाला सुल्तान नसीरुद्दीन शाह। लोह एवं रक्त की नीति का पालन किया था बलबन ने। अमीर खुसरो दरबारी कवि था अलाउद्दीन खिलजी एवं बलबन का। घोड़ा दागना एवं सैनिकों का होलिया लिखने की प्रथा चलाई थी अलाउद्दीन खिलजी ने। तूती हिंद के नाम से जाना जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट है अमीर खुसरो को। पीतल एवं तांबा का सिक्का चलाया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। 1336 ईस्वी में स्वतंत्र राज्य विजयनगर की स्थापना की थी हरिहर एवं बुक्का ने। पगला मतलब सन की सुल्तान कहा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट है मोहम्मद बिन तुगलक को। किसको? मोहम्मद बिन तुगलक को। विजयनगर की राजधानी थी हम्पी। लोधी वंश का संस्थापक वेरी इंपॉर्टेंट है बहलोल लोधी। आंध्र भोज कहा जाता था कृष्णदेव राय को। आंध्र भोज कहा जाता था कृष्णदेव राय को। 1448 में चित्तौड़ में विजय स्तंभ की स्थापना की थी राणा कुंभा ने। मुगल वंश का संस्थापक था बाबर। हुमायूं नामा की रचना वेरी इंपॉर्टेंट है गुलबदन बेगम ने। तेनालीराम दरबारी थे कृष्णदेव राय के। लाख बख्श वेरी इंपॉर्टेंट है, किसे कहा जाता था? कुतुबुद्दीन ऐबक को। बाजार नियंत्रण व्यवस्था लागू की थी अलाउद्दीन खिलजी ने। बहमनी साम्राज्य की राजधानी थी गुलबर्गा। आगरा नगर की स्थापना 1504 ईस्वी में की थी। किसने की थी? सिकंदर लोदी ने। अमीर खुसरो के गुरु थे निजामुद्दीन औलिया। खजुराहो मंदिर बना नागर शैली में। क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, खजुराहो मंदिर किस शैली में बना है? नागर शैली में।
अशोक के अभिलेख को सर्वप्रथम अठारह सैंतीस में किसने पढ़ा? जेम्स प्रिंसेप ने। विक्रम संवत प्रारंभ हुआ था अट्ठावन ईसा पूर्व में। राष्ट्रीय पंचांग आधारित है किस पर? शक संवत पर। इक्ता सेना का गठन किया था इल्तुतमिश ने। गुरु नानक का जन्म हुआ था तलवंडी में। होयसल वंश की राजधानी थी द्वार समुद्र। अकबर की मां का नाम था हमीदा बानो। दिल्ली सल्तनत की स्थापना 1206 ईस्वी में की थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। तुगलक नामा के लेखक अमीर खुसरो, वेरी इंपॉर्टेंट है। सैयद वंश का संस्थापक खिज्र खां। कुतुब मीनार का निर्माण किया था बख्तियार काकी की स्मृति में। किसकी बच्चे? बख्तियार काकी की स्मृति में। दिल्ली का पहला मुसलमान शासक कुतुबुद्दीन ऐबक। मंदिर निर्माण कला में विमान शैली का प्रचलन हुआ था चोल वंश के शासन में। किसके? चोल वंश के शासन में। हुणों का प्रथम शासक था तोरमाण। कलिंग युद्ध के बारे में पता चलता है, कलिंग युद्ध के बारे में पता चलता है अशोक के तेरहवें शिलालेख से। किससे? अशोक के तेरहवें शिलालेख से। शेर शाह के बचपन का नाम फरीद खां। शेर शाह का मकबरा स्थित है सासाराम में। 1541 ईस्वी में पाटलिपुत्र को पटना के नाम से पुनः स्थापित किया शेर शाह ने। अकबर के दरबार का प्रसिद्ध संगीतकार जो था बच्चे कौन था? तानसेन। मनसबदारी वेरी इंपॉर्टेंट है। मनसबदारी प्रथा लागू की थी अकबर ने। मुगलों की राजकीय भाषा थी फारसी। हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है अकबर के काल को। अकबर ने सीरी कलम की उपाधि दी थी अब्दुल समद को। अकबर ने जड़ी कलम की उपाधि दी थी मोहम्मद हुसैन कश्मीरी को। तो बच्चे ऐसे ऐसे पता होने चाहिए आपको, ये उपाधियाँ जो होती है इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा बन जाते हैं ये क्वेश्चन, जब हमसे एग्जाम में पूछे जाते हैं तो हम बता नहीं पाते, ठीक है। तो बस इतना हिस्ट्री में आपको करा रहा हूँ, यही आपको पढ़नी है। फालतू किसी की पचास वीडियो, साठ वीडियो, सत्तर वीडियो देखने से कोई फायदा नहीं, क्योंकि आप साठ वीडियो देख कर जाएंगे तब भी हो सकता है आपको एक से दो क्वेश्चन मिले और वो भी हो सकता है आपकी याद ना रहे, क्योंकि आप ज़्यादा डिटेल में पढ़ते हैं तो जो आसान चीज़ें होती हैं वो और आपसे छूट जाती हैं। ये जो चीज़ें हैं एक एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो बार बार एग्जाम में पूछी जाती है। केवल हमको हिस्ट्री में इतना पढ़ना है और आपको हिस्ट्री में इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं पढ़ना। जो भी मुझे और लगेगा इंपॉर्टेंट है तो मैं प्ले लिस्ट में वीडियो ऐड कर दूंगा। क्लियर है बच्चे? नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
बैजू बावरा, अबुल फजल फैजी, शेख सलीम चिश्ती, मुल्ला दो प्याजा थे अकबर के दरबार में। सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव के फांसी दिलवा दी थी किसने? जहांगीर ने। चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है किसके? जहांगीर के समय को। क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है जहांगीर के समय को। जहांगीर के मकबरे का निर्माण कराया नूरजहां ने। कैप्टन हॉकिंस और सर टॉमस रो आए थे जहांगीर के दरबार में। ताजमहल का निर्माण करने वाला स्थापत्य कलाकार था उस्ताद अहमद लाहौरी, वेरी इंपॉर्टेंट है। स्थापत्य कला का स्वर्ण युग कहा जाता है शाहजहां के काल को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट है। जिंदा पीर के नाम से जाना जाता था औरंगजेब। सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर की हत्या करवा दी थी औरंगजेब ने। सोलह सौ सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में हिंदू मंदिरों को तोड़ने का आदेश दिया था किसने? औरंगजेब ने। आना सिक्के का प्रचलन करवाया था शाहजहां ने। अकबर ने दीन इलाही धर्म शुरू किया था कब? पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में। ये आपसे यही पूछ लेता है, दीन इलाही धर्म किसने शुरू किया था? अकबर ने। शाहजहां के बचपन का नाम था खुर्रम। जहांगीर को दफनाया गया था शाहदरा लाहौर में। ताजमहल मकबरे की योजना तैयार की थी उस्ताद ईसा ने। अकबर का जन्म 15 अक्टूबर 1542 को हुआ था अमरकोट, अब कहाँ है ये? पाकिस्तान में। लाल किले स्थित मोती मस्जिद को बनवाया था औरंगजेब ने। लाल किले स्थित मोती मस्जिद को बनवाया था औरंगजेब ने। मराठा साम्राज्य के संस्थापक शिवाजी, शिवाजी के गुरु थे कोंडदेव। आध्यात्मिक क्षेत्र में शिवाजी के आचरण पर काफी प्रभाव पड़ा था गुरु रामदास का। पुरंदर की संधि कब हुई थी? सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में हुई थी महाराजा जयसिंह एवं शिवाजी के बीच। शिवाजी के मंत्रिमंडल को कहा जाता था अष्टप्रधान। शिवाजी के मंत्रिमंडल क्या कहा जाता था? अष्टप्रधान। शिवाजी के काल में चौथ और सरदेशमुखी था एक, क्या था ये? एक कर था।
मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक माना जाता है बालाजी विश्वनाथ को। बीरबल का मूल नाम था महेश दास, वेरी इंपॉर्टेंट है। लंपट मूर्ख कहा जाता था जहांदार शाह को, वेरी इंपॉर्टेंट है। मुगल वंश का घृणित कायर, यही बार बार पूछा जाता है, यही बच्चे बार बार पूछा जाता है कि मुगल वंश का घृणित कायर किसे कहा जाता था, ठीक है, तो याद रखेंगे। ये भी बार बार पूछा जाता है, रंगीला बादशाह कहा जाता था, ये भी याद रखेंगे प्यारे बच्चे, बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है मोहम्मद शाह को। मुगल काल में शासक निर्माता कहलाते थे सैयद बंधु। कौन थे ये सैयद बंधु? हुसैन अली खां एवं अब्दुल्ला खां। ईरान का नेपोलियन कहा जाता है बच्चे नादिर शाह को। तख्ते ताउस मतलब मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम शासक कौन था? मोहम्मद शाह। अंतिम मुगल शासक था बहादुर शाह जफर द्वितीय। भारत आने वाला प्रथम पुर्तगाली था वास्को डी गामा। कब आया था? चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। पंद्रह सौ पाँच ईस्वी में भारत में प्रथम पुर्तगाली वायसराय बनकर आया फ्रांसिस्को दी अल्मेडा, ठीक है, ये भी बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है तो इसको भी याद रखेंगे, आप कंफ्यूज हो जाते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। पुर्तगालियों ने अपनी पहली कोठी खोली कोचीन में। अंग्रेजों ने प्रथम व्यापारिक कोठी 1608 ईस्वी में खोली थी सूरत में, तो इसमें बहुत कंफ्यूज रहते हो, इसको अच्छे समझेंगे। पुर्तगालियों ने अपनी पहली कोठी खोली कोचीन में, अगर पुर्तगाली पूछा है तो कोचीन लगाएंगे। अंग्रेजों ने प्रथम व्यापारिक, अगर व्यापारिक कोठी या फैक्ट्री 1608 ईस्वी में खोली थी कहाँ? सूरत में। भारत में प्रथम फ्रांसीसी गवर्नर थे डुप्ले। भारत आने वाले विदेशियों का सही क्रम क्या है? तो इनको क्रम से भी लगवा लेता है, तो ये भी आप याद रखेंगे। मगध साम्राज्य के राजवंश का सही क्रम ये भी आपसे लगवा सकता है, इसको भी याद रखेंगे। हर्यक, शिशुनाग, नंद, मौर्य, शुंग, कंडव, इस तरीके से। यहाँ आप ट्रिक भी याद रख सकते हैं, अगर ये ट्रिक, ये ट्रिक है याद रखना चाहो रख सकते हो। सल्तनत काल के वंश का सही क्रम आप ये भी याद रखेंगे, सल्तनत इनको भी सही क्रम से लगवा सकता है, तो ये ट्रिक है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, मुगल साम्राज्य के प्रमुख शासकों का सही क्रम, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ये तो बार बार पूछा जाता है, तो इनको भी याद रखेंगे। बाबर, उसके बाद हुमायूं, फिर उसके बाद अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। बक्सर की लड़ाई में अंग्रेज सेनापति था सर हेक्टर मुनरो। पुर्तगालियों ने गोवा पर कब्जा किया था 1510 ईस्वी में। गुरुमुखी लिपि का आरंभ किया था गुरु अंगद ने। किसने बच्चे? गुरु अंगद ने। आदि ग्रंथ की रचना किए थे गुरु अर्जुन देव। 1699 ईस्वी में खालसा पंथ की स्थापना की थी गुरु गोविंद सिंह ने। रेगुलेटिंग एक्ट लागू हुआ 1773। भारत में नागरिक सेवा का जनक माना जाता है लॉर्ड कॉर्नवालिस को। सत्रह सौ तिरानवे में स्थायी बंदोबस्त पद्धति लागू की थी लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। सहायक संधि की पद्धति शुरू की थी लॉर्ड वेलेजली ने। सती प्रथा को समाप्त करने वाला गवर्नर जनरल कौन था? Lord William Bentinck. Macaulay की अनुशंसा पर अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया गया लॉर्ड विलियम बेंटिंक द्वारा। ठगी प्रथा का अंत एवं शिशु बालिका की हत्या पर प्रतिबंध लगाया था लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने। भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है चार्ल्स मेटकाफ को। भारतीय रेलवे का जनक माना जाता है लॉर्ड डलहौजी को। अठारह सौ चौवन ईस्वी में भारत में पहली बार डाक टिकट का प्रचलन लॉर्ड डलहौजी। तार सेवा की शुरुआत की थी डलहौजी ने। भारतीय नागरिक सेवा हेतु पहली बार प्रतियोगी परीक्षा शुरू की लॉर्ड डलहौजी के काल में। बम्बई, कलकत्ता तथा मद्रास उच्च न्यायालय की स्थापना की थी लॉर्ड कैनिंग के काल में। अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पारित किया लॉर्ड लिटन ने। अठारह सौ इक्यासी में सर्वप्रथम भारत में नियमित जनगणना करवाई लॉर्ड रिपन के काल में। किसके? लॉर्ड रिपन के काल में। रिपन को भारत के उद्धारक की उपाधि दी थी किसने? फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने। अठारह सौ पिचासी ईस्वी में बम्बई में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी एओ ह्यूम ने। 1905 में बंगाल विभाजन हुआ लॉर्ड कर्जन के काल में।
यह क्वेश्चन बन सकता है, बंगाल विभाजन कब हुआ? तो आप कहेंगे 1905 में। किसके शासनकाल में? लॉर्ड कर्जन के काल में। आगा खां एवं सलीम उल्ला खां के द्वारा 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना की गई कहाँ? ढाका में। भारत की राजधानी दिल्ली बनी 1912 ईस्वी में। तिलक और एनी बेसेंट ने होम रूल लीग की स्थापना की थी 1915 ईस्वी में। रोलेट एक्ट पारित हुआ 1919 ईस्वी में। जलियांवाला बाग कहाँ? अमृतसर। हत्याकांड हुआ तेरह अप्रैल 1919 को। चौरी चौरा कांड कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में भी कहाँ, ये आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। कब हुआ था? 1922 ईस्वी में। चितरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू ने स्वराज पार्टी की स्थापना की 1923 ईस्वी में। कांग्रेस में फूट पड़ी सूरत अधिवेशन 1907 में। एम एन रॉय ने भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का गठन किया 1921 ईस्वी में। साइमन कमीशन बम्बई पहुंचा 1928 ईस्वी में। भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी ने अपना पहला मुख्यालय खोला अडियार में। कब बच्चे? अठारह सौ बयासी ईस्वी में। गांधी जी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ किया गया 1930 ईस्वी में। वेरी इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है। गांधी इरविन समझौता हुआ था, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है। 5 मार्च 1931 को महात्मा गांधी एवं अंबेडकर के बीच पूना समझौता हुआ था। 25 सितंबर 1932 को भारत सरकार अधिनियम पास किया गया 1935 में। सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब की? उन्नीस सौ उनतालीस में। यह क्वेश्चन बन जाता है, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की? सुभाष चंद्र बोस ने। लाहौर अधिवेशन में सबसे पहले पाकिस्तान की मांग की गई 1940 में। क्रिप्स मिशन भारत आया 1942 में। कैबिनेट मिशन भारत आया 1946 में। स्वतंत्र भारत के प्रथम जनरल कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन। कौन थे बच्चे? लॉर्ड माउंटबेटन। स्वतंत्र भारत के प्रथम और अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। ध्यान रखेंगे यहाँ पर, अगर आपसे पूछा जाए स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन। स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल तो चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। क्लियर। भारत के स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री क्लीमेंट इटली। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की सैन्य क्रांति की शुरुआत हुई थी मेरठ से। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मुगल बादशाह था बहादुर शाह जफर। आगे देखेंगे, लाला हरदयाल ने गदर पार्टी की स्थापना की थी 1913 में। क्वेश्चन बन जाता है, गदर पार्टी की स्थापना किसने की थी? लाला हरदयाल ने। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे लॉर्ड पामर्स्टन। बिना ताज के बादशाह कहा जाता है सुरेंद्र नाथ बनर्जी को। द्वितीय विश्व युद्ध के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे विंस्टन चर्चिल। दास प्रथा को अवैध घोषित किया गया 1843 में। विवेकानंद के बचपन का नाम था नरेंद्रनाथ। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग। वेरी इंपॉर्टेंट है, बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। 1924 में महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने। बेलगांव अधिवेशन, कर्नाटक। बच्चे आपसे पूछा जाता है क्या, किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा? सबसे पहले तो ऐसे ही पूछा जाता है, 1924 में महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने, किसके? बेलगांव अधिवेशन में। क्लियर। कैसे भी क्वेश्चन को घुमा फिरा के पूछ सकता है, बस आपको एक एक चीज बहुत अच्छे से क्लियर हो जानी चाहिए। अब क्वेश्चन पूछ सकता था बेलगांव अधिवेशन कब हुआ? आप कहते हैं 1924 में। ठीक है, बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? महात्मा गांधी ने। क्लियर है? क्वेश्चन कैसे भी घुमा फिरा सकता है वो। बिहार में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी क्रांति का नेतृत्व किसने किया? वीर कुंवर सिंह ने। पिंडारियों का उन्मूलन किया था लॉर्ड हेस्टिंग ने। इलाहाबाद की संधि हुई थी 1765 में। गोलकुंडा की संधि हुई थी 1656 में। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना 1916 में की गई थी पंडित मदन मोहन मालवीय। प्यारे बच्चे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको याद होना चाहिए। प्रथम गोल मेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? लंदन में। कब? 1930 में।
प्रथम गोलमेज सम्मेलन के समय भारत के वायसराय कौन थे? Lord Irwin. द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था बच्चे 1931, कहाँ? लंदन में। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किया था महात्मा गांधी ने। किसने किया था? वेरी इंपॉर्टेंट है, महात्मा गांधी ने। तृतीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था। क्वेश्चन बन सकता है कांग्रेस ने किस सम्मेलन में भाग नहीं लिया था? तृतीय गोलमेज सम्मेलन भाग नहीं लिया था। तृतीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? 1932 ईस्वी में। क्लियर है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा था वीर सावरकर ने। पूर्ण स्वतंत्रता की मांग का प्रस्ताव रखा गया लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में। चंडीगढ़ शहर का डिजाइन बनवाया था ली कार्बोजियर ने। किसने बनाया था चंडीगढ़ शहर का डिजाइन? किसने बनाया था? ली कार्बोजियर ने। गांधी जी को नंगा फकीर कहा था विंस्टन चर्चिल ने। काला कानून कहा जाता है रोलेट एक्ट को। स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ था 1905 ईस्वी में। कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कब हुआ? मुंबई में अठारह सौ पिचासी ईस्वी में। अध्यक्षता किसने की थी? व्योमेश चंद्र बनर्जी ने। मोपला विद्रोह या आपको किस तरीके से बोल सकता है, मोपला विद्रोह मालाबार कहाँ हुआ? केरल में हुआ था। कब हुआ था? 1921 में। अहोम विद्रोह कहाँ हुआ था? असम में। कब हुआ था? 1828 में। कूका आंदोलन पंजाब में कहाँ कब हुआ था? बच्चे ये आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कूका आंदोलन कब हुआ था, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। ये आपको सामने दिख रहा कहाँ हुआ था? पंजाब में हुआ था। गांधी जी ने भारत में प्रथम सत्याग्रह का प्रयोग किया था चंपारण 1917 में। गांधी जी ने भारत में प्रथम सत्याग्रह का प्रयोग किया था चंपारण 1917 में। 1906 में कांग्रेस के अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी ने पूर्ण स्वराज की मांग की थी। कहाँ? कलकत्ता में। बंगाल में अनुशीलन समिति का गठन किया पी मित्रा ने। 1904 में अभिनव भारत नामक संस्था स्थापित की थी बी डी सावरकर ने।
महाराष्ट्र के क्रांतिकारी पत्र काल का संपादन किया था परांजपे ने। महात्मा गांधी को केसरी हिंद की उपाधि सम्मानित किया गया था 1915 ईस्वी में। यह क्वेश्चन बन सकता है, केसरी हिंद के नाम से, केसरी हिंद की उपाधि से किसे सम्मानित किया गया था? महात्मा गांधी को। गांधी जी ने सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग किया था दक्षिण अफ्रीका में। महात्मा गांधी ने केसरी हिंद की उपाधि एवं रविंद्रनाथ टैगोर ने सर की उपाधि लौटा दी थी। क्यों लौटा दी बच्चे? जलियांवाला कांड के विरोध में। किसके? जलियांवाला कांड जो हो गया था उसके विरोध में इन्होंने क्या करी थी? अपनी उपाधि लौटा दी थी। चौरी चौरा कांड से दुखित होकर महात्मा गांधी ने असहयोग का आंदोलन स्थगित कर दिया था 1922 में। 1923 ईस्वी में इलाहाबाद में चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने स्थापना की स्वराज पार्टी की। किसकी बच्चे? स्वराज पार्टी की। कांग्रेस के प्रथम ब्रिटिश अध्यक्ष थे जॉर्ज यूले। भारत भारतीयों के लिए ये नारा है आर्य समाज का। भारत का बिस्मार्क कहा जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल को। क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? तो आप कहेंगे सरदार वल्लभ भाई पटेल को। भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है राजा राम मोहन राय को। भारत का पितामह, भारत का पितामह कहा जाता है दादा भाई नौरोजी को। बार बार क्वेश्चन ये पूछा जाता है, grand old man of the India, ठीक है, ये भी बार बार आपसे पूछा जाता है तो याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय हरिजन सेवक संघ की स्थापना की थी महात्मा गांधी ने। भारतीय हरिजन सेवक संघ की स्थापना किसने की थी? महात्मा गांधी ने। वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद करते हुए चलेंगे। पाकिस्तान शब्द का जन्मदाता थे चौधरी रहमत अली। डिवाइन कॉमेडी के लेखक वेरी इंपॉर्टेंट है दांते। सर्वप्रथम पुनर्जागरण का प्रारंभ हुआ कहाँ बच्चे? इटली में। आधुनिक राजनीतिक दर्शन का जनक कहा जाता है मैकियावेली को। दी प्रिंस के लेखक कौन हैं बच्चे? आप कहेंगे मैकियावेली। द लास्ट सफ़र ये आपसे पूछ सकता है, मोनालिसा के चित्रकार थे Leonardo da Vinci. The last judgement कृति के लेखक माइकल एंजल की। मैडोना चित्र के चित्रकार राफेल।
आधुनिक प्रयोगात्मक विज्ञान का जन्मदाता माना जाता है रोजर बेकन, जो कहाँ के थे? इंग्लैंड के। रोमियो एंड जूलियट अमर कृति किसकी है? शेक्सपियर की। ग्रह सूर्य के चारों घूमता है, सर्वप्रथम बतलाया किसने? केपलर ने, जो आपने ट्वेल्थ क्लास में केपलर के नियम भी पढ़े होंगे। धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत हुई थी इंग्लैंड में। अमेरिका की खोज की थी कोलंबस ने। समुद्र मार्ग से संपूर्ण विश्व का चक्कर लगाने वाला प्रथम व्यक्ति था मैगलन। अमेरिका के मूल निवासी थे रेड इंडियन। अमेरिका को पूर्ण स्वतंत्रता मिली चार जुलाई उन्नीस सॉरी चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर को। अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति थे जॉर्ज वाशिंगटन। सर्वप्रथम प्रजातंत्र की स्थापना, धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना तथा मौलिक अधिकारों की घोषणा करने वाला देश संयुक्त राष्ट्र अमेरिका। विश्व में सर्वप्रथम लिखित संविधान सत्रह सौ नवासी ईस्वी में से लागू हुआ संयुक्त राज्य अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अमेरिकन फिलोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना की थी बेंजामिन फ्रैंकलिन ने। लुई सोलहवां के शासनकाल में फ्रांस की राज्य क्रांति सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। माप तोल की दशमलव प्रणाली देन है किसकी बच्चे? फ्रांस की। लिट्स कारपोरल के नाम से जाना जाता है नेपोलियन को। नेपोलियन के पिता का नाम था कार्लो बोनापार्ट। सर्वप्रथम इंग्लैंड को बनियों का देश कहा था नेपोलियन ने। लाल कुर्ती नामक सेना को संगठित किया था गैरीबोल्डी ने। बिस्मार्क को बिस्मार्क को बाजीगर कहा था विलियम प्रथम ने। दास कैपिटल पुस्तक के लेखक कार्ल मार्क्स। दुनिया के मजदूरों एक हो का नारा दिया था कार्ल मार्क्स ने। वैज्ञानिक समाजवाद का संस्थापक था कार्ल मार्क्स। कहाँ का था ये बच्चे? जर्मनी का। आधुनिक रूस का निर्माता माना जाता है स्टालिन को। मदर के रचनाकार थे मैक्सिम गोर्की। सर्वप्रथम औद्योगिक क्रांति की शुरुआत इंग्लैंड में हुई थी सूती वस्त्र उद्योग से। इतिहास प्रसिद्ध सौ वर्षीय युद्ध हुआ था इंग्लैंड और फ्रांस के बीच। प्रथम विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण था ऑस्ट्रिया के राजकुमार फर्डिनेंड की हत्या। चीन का राष्ट्रपिता कहा जाता है डॉक्टर सन यात सेन को। खुले द्वार की नीति अपनाई गई थी चीन में। एशिया का मरीज कहा जाता है चीन को। इस्तांबुल का पुराना नाम था कुस्तुनतुनिया।
बच्चे यहाँ से बहुत कम क्वेश्चन जो मैं करा रहा हूँ, पिछले पेज जो कराया था और ये वाला जो करा रहा हूँ, ठीक है। मतलब वर्ल्ड हिस्ट्री तो यहाँ से कम क्वेश्चन पूछा था, अगर ये याद भी नहीं रहता तब भी कोई दिक्कत नहीं है, पर जब एक ही क्लास में हिस्ट्री कंप्लीट हो रही है तो बस ये कोशिश करना एक एक चीज़ आपके बहुत अच्छे से याद हो जाए, ठीक है, क्योंकि जो भी इम्पोर्टेंट हो सकता है वो मैंने सभी इस क्लास में रख लिया है। फासिज्म का जन्मदाता माना जाता है मुसोलिनी को। ड्यूस के नाम से पुकारा जाता था मुसोलिनी को। एक राष्ट्र एक नेता का नारा दिया हिटलर ने। किसने दिया था बच्चे? एक राष्ट्र एक नेता का नारा किसने दिया था? हिटलर ने। माई काम्फ या मेरा संघर्ष, ये ज़्यादा मिलता है आपको लिखा हुआ। आत्मकथा किसकी है? हिटलर की। जापान के साम्राज्यवाद का सबसे पहला शिकार हुआ चीन। पीत आतंक के नाम से, पीत आतंक के नाम से संबोधित किया जाता था जापान को। द्वितीय विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण था जर्मनी का पोलैंड पर हमला। म्यूनिख पैक्ट संपन्न हुआ 1938 ईस्वी में। द्वितीय विश्व युद्ध के समय अमेरिका का राष्ट्रपिता था फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट। अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में द्वितीय विश्व युद्ध का सबसे बड़ा योगदान था संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना। ये क्वेश्चन बन जाता है, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को। जलियांवाला बाग हत्याकांड से संबंधित गठित आयोग जो था वो कौन सा था बच्चे? हंटर आयोग। ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। धन निकास सिद्धांत का प्रतिपादन किया था दादा भाई नौरोजी ने। स्वतंत्र भारत के झंडे का डिजाइन किया था पिंगली वेंकैया ने। अमेरिका का गांधी कहा जाता है मार्टिन लूथर किंग को। चीन गणराज्य के प्रथम राष्ट्रपति थे डॉक्टर सन यात सेन। भारत चीन के मध्य पंचशील समझौता हुआ था 20 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को। भग भागवत धर्म के प्रवर्तक थे कृष्ण। संगम काल का महान शासक था करिकाल। रूस में बोल्शेविक क्रांति हुई थी 7 नवंबर 1917 को। प्रथम विश्व युद्ध में धुरी राष्ट्रों का नेतृत्व किया था किसने बच्चे? जर्मनी ने। प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? 1914 से 1918 में। कितने देशों ने भाग लिया था? सैंतीस देशों ने। द्वितीय विश्व युद्ध कब हुआ था? उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 ईस्वी में। भाग कितने देशों ने लिया था? इकसठ देशों ने। 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर गिराया गया एटम बम था कौन सा था? फैटमैन। क्वेश्चन बन सकता है हिरोशिमा पर बम कब गिराया गया था, ये भी आपसे पूछा सकता है। 9 अगस्त 1945 को नागासा नागासाकी पर गिराया गया एटम बम कौन था? Little boy.
वाटरलू का युद्ध हुआ था 1815 में। वर्साई की संधि हुई थी 28 जून 1919 को। चीन ने भारत पर आक्रमण किया था 19 सितंबर उन्नीस सौ बासठ को। फ्यूहर शब्द प्रयुक्त हुआ हिटलर के लिए। तात्या टोपे का वास्तविक नाम था रामचंद्र पांडुरंग। बार बार पूछा जाता है। कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, Badruddin Tyabji. Hermit of Shimla कहा जाता है एओ ह्यूम को। यंग बंगाल आंदोलन का प्रवर्तक विवियन डेरोजियो को। डंडा फौज का गठन पंजाब में किए थे कौन? चमनदीप ने। अठारह सौ सतासी ईस्वी में भारतीय सुधार समिति की स्थापना दादाभाई नौरोजी ने। शाहजहां ने खान खाना की उपाधि प्रदान की थी महाबत खां को। पुराणों की कुल संख्या 18, वेरी इंपॉर्टेंट है। बुद्ध की पूर्व जन्म की कहानी का वर्णन मिलता है जातक में। प्राचीनतम सिक्कों को कहा जाता है आहत सिक्का। भारत में रोमन सिक्का प्राप्त हुआ अरिकमेडु पांडिचेरी के पास है बच्चे ये। कृषि एवं पहिए का आविष्कार हुआ नवपाषाण काल में। आग का आविष्कार हुआ पुरापाषाण काल में। जुते हुए खेत एवं ईंट पर अलंकरण प्राप्त हुए कालीबंगा से। व्रत स्नानघर एवं अन्नागार प्राप्त हुए मोहनजोदड़ो से। चावल के दाने मिले बच्चे लोथल एवं रंगपुर से। तो एक एक पॉइंट आपके दिमाग में फीड होना चाहिए। जैसे ही आपको क्वेश्चन मिलता है आपका एकदम दिमाग उस ऑप्शन पे जाना चाहिए जो आपका करेक्ट आंसर है। क्लियर बच्चे? घोड़े के अस्थि पंजर प्राप्त हुए सुरकोटदा एवं कालीबंगा से। सिंधु सभ्यता में आग में पकी हुई मृदा मोहरों को कहा जाता है टेरो टेराकोटा। सैंधवकालीन समाज था मातृसत्तात्मक। आर्यों की भाषा थी संस्कृत। वैदिक सभ्यता थी एक ग्रामीण सभ्यता। आर्य आर्यों का समाज था पितृ प्रधान। ऋग्वेद में उल्लिखित सबसे पवित्र नदी माना जाता है सरस्वती को। दस राज्य युद्ध मतलब राजा सुदास एवं दस जनों के बीच लड़ा गया था। कहाँ बच्चे? पुरुषणी नदी के तट पर। पुरुषणी किस बच्चे मतलब रावी नदी के तट पर। किसके? रावी नदी के तट पर। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद हड़प्पा संस्कृति के सर्वाधिक स्थल खोजे गए गुजरात में। भारत का सबसे प्राचीन दर्शन सांख्य दर्शन।
ऋग्वैदिक कालीन वनस्पति के देवता थे सोम। सबसे प्राचीन ऋग्वैदिक देवता दो आकाश देवता। सिंधु सभ्यता में सोना तथा चांदी आयात किया जाता था अफगानिस्तान एवं ईरान से। सिंधु सभ्यता में टिन तथा सीसा आयात किया जाता था अफगानिस्तान तथा ईरान से। सैंधव काल के लोग लाजवर्द का आयात करते थे मेसोपोटामिया से। उत्तर मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक बादरायण। जैन तीर्थंकरों जैन तीर्थंकरों में संस्कृत का सबसे अच्छा विद्वान था नयचंद्र। जैन धर्म से संबंधित कला मथुरा कला। वेरी इंपॉर्टेंट है, लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है गौतम बुद्ध को। गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति पीपल वृक्ष के नीचे बैसाख पूर्णिमा को हुआ था। किस नदी के? निरंजना नदी के किनारे। किस नदी के किनारे? निरंजना नदी के किनारे। बौद्ध धर्म हीनयान एवं महायान में बटा था चतुर्थ बौद्ध संगीति में। बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म में समानता है अनिश्वरवाद। तंजोर में प्रसिद्ध राजाजेश्वर राजराजेश्वर से मंदिर के निर्माणकर्ता राजराज प्रथम थे चोल शासक। वैष्णव संप्रदाय के आचार्य थे रामानुज। सर्वप्रथम पैगंबर मोहम्मद की जीवनी लिखी इब्न इसाक ने। मगध के सबसे प्राचीन वंश के संस्थापक थे बृहद्रथ। महात्मा बुद्ध की सेवा में भेजा था बिंबिसार ने। किसको भेजा था? राजवेद जीवक को। अजातशत्रु अनुयायी थे जैन धर्म के। हर्यक वंश का अंतिम शासक था नागदशक। सिकंदर की सेना पार करने से इनकार कर दिया था किस नदी को? ब्यास नदी को। सिकंदर की सेना ने पार करने से इनकार कर दिया था, आपसे पूछा जाएगा तो आप कहेंगे ब्यास नदी को। सिकंदर का सेनापति था सेल्यूकस निकेटर। चंद्रगुप्त मौर्य मगध की राजगद्दी पर बैठा था 322 ईसा पूर्व में। बिंदुसार अनुयायी था आजीवक संप्रदाय का। जैन ग्रंथों में बिंबिसार को कहा कहा गया सिंहसेन। पुराणों में अशोक को कहा गया अशोक वर्धन। हाल एवं हाल एवं गुडारीय साहित्य थे सातवाहन काल में। सातवाहनों की भाषा प्राकृत थी और लिपि थी ब्राह्मी लिपि। हिंद यूनानी शासक मिनांडर ने बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी नागार्जुन से।
मिनांडर के प्रश्न और नागसेन के उत्तर का संग्रह कहाँ है? मिलिंद पन्हों में। शकों पर विजय के उपलक्ष्य में अट्ठावन ईस्वी में चलाया गया संवत था विक्रम संवत। कनिष्क द्वारा अठहत्तर ईस्वी में प्रारंभ किया गया संवत जो भारत सरकार प्रयोग में लाती है, शक संवत। कनिष्क अनुयायी था महायान संप्रदाय का, महायान संप्रदाय का जो किसका? बौद्ध धर्म का। 510 ईस्वी के एरण अभिलेख हैं भानुगुप्त के। पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को 630 ईस्वी में हराया था ताप्ती नदी के किनारे। कहाँ बच्चे? ताप्ती नदी के किनारे। नौसेना शक्ति के लिए प्रसिद्ध है चोल वंश। मलिक काफूर सेनापति था अलाउद्दीन का। अपने युद्ध विजय के उपलक्ष्य में राणा कुंभा ने चित्तौड़ में निर्माण करवाया था विजय स्तंभ का। अजमेर में ढाई दिन का झोंपड़ा नामक मस्जिद का निर्माण करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। क्वेश्चन बारहवां पूछा जाता है, ढाई दिन का झोंपड़ा नामक मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। कहाँ है ये भी पूछा जाता है, ढाई दिन का झोपड़ा कहाँ है? अजमेर में। नहरों का निर्माण कराने वाला पहला शासक था गयासुद्दीन तुगलक। इटली यात्री निकोलो कॉन्टी विजयनगर की यात्रा पर आया था देवराय प्रथम के काल में। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भारत आए थे मोहम्मद गोरी के साथ। हजरत निजामुद्दीन औलिया शिष्य थे बाबा फरीद के। कबीर के गुरु थे रामानंद। कबीर के उपदेश को कहा जाता है शब्द। बाबर ने पहली बार तुगलमा युद्ध नीति एवं तोपखानों का प्रयोग किया था पानीपत के प्रथम युद्ध में। खानवा युद्ध विजय के बाद बाबर ने उपाधि धारण की गाजी की। मोवाई मोवाइयान नामक पद्य शैली के जन्मदाता हैं बाबर। डाक प्रथा का प्रचलन करवाया था किसने बच्चे? शेरशाह सूरी ने। दीन इलाही धर्म स्वीकार करने वाला प्रथम अंतिम हिंदू शासक था बीरबल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अकबर को दफनाया गया था सिकंदरा में। कहाँ बच्चे? सिकंदरा में। मयूर सिंहासन का निर्माण करवाया था शाहजहां ने। आगरा की जामा मस्जिद का निर्माण करवाया था शाहजहां की पुत्री जहां आरा ने। आगरा की जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां की पुत्री जहां आरा ने। यहाँ आपको शाहजहां भी ऑप्शन में मिल सकता है। आगरा की मोती मस्जिद तथा दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण करवाया था शाहजहां ने। याद रखेंगे, आगरा की मोती मस्जिद या दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण अगर आपसे पूछा है तो किसने करवाया? शाहजहां ने। जहांगीर के काल में सिंह अस्पा एवं दुअस्पा क्या था? सवार पद। 1674 ईस्वी में पांडिचेरी की स्थापना की थी फ्रांसिस मार्टिन ने। बक्सर के युद्ध, बक्सर कब हुआ था? सत्रह ईस्वी में। इसमें अंग्रेज़ सेनापति कौन था? Hector Munro. 1760 के वांडीवाश युद्ध में फ्रांसीसी बुरी तरह से पराजित हुए थे। इसमें अंग्रेज़ नेतृत्व था सर आयर कूड। संगत मतलब धर्मशाला एवं पंगत मतलब लंगर को चालू करवाने वाले गुरु गुरु नानक। अमृतसर जलाशय के बीच में हरम, हरमंदिर साहब का निर्माण कराया था गुरु अर्जुन देव ने। अपने को सच्चा बादशाह कहना शुरू किया था हरगोविंद ने। गुरु गोविंद सिंह का निवास स्थान तथा कार्यस्थली आनंदपुर साहिब तथा पावती। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना वेरी इंपॉर्टेंट है, की गई थी लॉर्ड वेलेजली द्वारा। नेक्स्ट देखेंगे। 1824 ईस्वी के बैरकपुर का सैन्य विद्रोह हुआ था लॉर्ड एमहर्स्ट के समय। 1835 में कोलकाता मेडिकल कॉलेज की स्थापना की थी विलियम बेंटिंक ने। दास प्रथा का उन्मूलन करवाया था लॉर्ड एलिनबरो ने। नरबलि प्रथा पर प्रतिबंध लगाया था लॉर्ड हार्डिंग ने। अठारह सौ बावन ईस्वी में इनाम कमीशन की स्थापना की थी लॉर्ड वेलेजली ने। व्यापक सिद्धांत या राज्य विलय की नीति अपनाई गई थी लॉर्ड डलहौजी द्वारा। शिमला को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया था लॉर्ड डलहौजी ने। भारत एवं यूरोप के बीच प्रथम समुद्री टेलीग्राफ सेवा शुरू करवाई करवाई थी लॉर्ड लॉरेंस ने। अठारह सौ इक्यासी अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में प्रथम कारखाना अधिनियम लाया था लॉर्ड रिपन ने। भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना की गई थी लॉर्ड कर्जन के समय। द्वैध शासन सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में व्यवस्था लागू की गई थी रॉबर्ट क्लाइव द्वारा। अहस्तक्षेप नीति अपनाई गई थी सर जॉन शोर द्वारा। संन्यासी विद्रोह का उल्लेख मिलता है आनंद मठ ने। किसमें बच्चे? आनंद मठ में। इसके रचयिता कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी। किस, कौन है बच्चे? बंकिम चंद्र चटर्जी। तो ये आपको एक एक चीज याद रखनी है। जब हम प्रैक्टिस सेट शुरू करेंगे तो आप देखेंगे क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं। अगर ये आपने पूरी क्लास अच्छे से की है तो आप देखेंगे हिस्ट्री का क्वेश्चन आप बहुत आसानी से लगा रहे होंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कांग्रेस अपने पतन की ओर लड़खड़ाती हुई जा रही है, कथन किसका था? कर्जन का। अब बच्चे ये चीज़ याद रखेंगे जो इम्पोर्टेंट है, प्रमुख राजवंश, संस्थापक और उनकी राजधानियाँ, ठीक है। ये आपको एक बहुत नॉर्मली क्वेश्चन बन जाते हैं, इसलिए आपको याद होना चाहिए। ये बच्चे राजवंश हैं, संस्थापक हैं, राजधानी है। तो आपसे पूछा हर्यक वंश का संस्थापक कौन था? हर्यक वंश का संस्थापक आम के सर बिंबिसार। हर्यक वंश की राजधानी राजगृह, या ऑप्शन में आपको पाटलिपुत्र मिल सकता है। इसी तरीके शिशुनाग का अगर आपसे पूछा है, शिशुनाग वंश के संस्थापक शिशुनाग, ये बच्चे इसके नाम पर ही ये संस्थापक है। राजधानी पूछा है वैशाली। नंद वंश का संस्थापक महापद्मानंद, राजधानी पूछा है पाटलिपुत्र। मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य, राजधानी पूछा है पाटलिपुत्र। इसी तरीके से बच्चे आप सबको देख सकते हैं और सभी आपके याद होना चाहिए। लिखकर याद करेंगे तो और अच्छे से याद होगा बच्चे, लिखकर याद किया करो, ठीक है। रोज क्लास को आपने आज देखा, चाहे आपने आज पंद्रह मिनट की देखी, तो जो पंद्रह मिनट में देखा उसे एक साइड लिख लिया और उसको याद किया बच्चे, और अगले दिन पंद्रह मिनट देखी, उस तरीके आधे घंटे की क्लास हो गई। फिर हमने जो चीज़ देखी जो आपसे याद नहीं होती उसको बार बार लिखेंगे और याद करने का प्रयास करेंगे, आप देखेंगे पूरी क्लास आपके याद अच्छे से हो जाएगी। इसी तरीके से आगे देखेंगे, कुछ भी आपसे पूछा है आप सभी का राजधानी बता सकते हैं और किसी का भी संस्थापक आपसे पूछा जाए आप संस्थापक भी बता सकते हैं। बच्चे आगे देखेंगे प्रमुख संगठन तथा उसके संस्थापक, यही वेरी इंपॉर्टेंट है, इनकी स्थापना भी आपसे पूछ लेता है। जैसे एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना अगर आपसे पूछे सत्रह सौ चौरासी ईस्वी, संस्थापक पूछा जाएगा विलियम जोन्स। आत्मीय सभा के संस्थापक राजा राममोहन राय, स्थापना अठारह सौ पंद्रह। युवा बंगाल आंदोलन हेनरी डिरोजिया अठारह सौ छब्बीस स्थापना। ब्राह्मण समाज के संस्थापक राजा राममोहन राय, स्थापना अठारह सौ अट्ठाईस। तत्वबोधिनी सभा देवेंद्र नाथ ठाकुर अठारह सौ उनतालीस। इसी तरीके से बच्चे आपसे पूछा जाए तो आप आराम से बता पाएंगे, किसी का भी आपसे पूछ ले। ये बार बार पूछा था सत्य शोधक समाज और देव समाज, ये बार बार पूछा था, ये आपके याद होना चाहिए, ठीक है। एक आर्य समाज, वेद समाज और थियोसोफिकल सोसाइटी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, बेलूर मठ, ये तो आपके कम से कम इतने याद होने चाहिए, वरना ज़्यादा नहीं है, आराम से याद कर सकते हो बच्चों। और चीज़ें एक एक इम्पोर्टेंट हैं, आपको बिल्कुल परेशान होने की, घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। हिस्ट्री की तरफ से आपको बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हम पॉलिटी बहुत अच्छे से कवर करेंगे जो हमारा एक क्वेश्चन भी बाहर ना जाए, क्योंकि यहाँ से हिस्ट्री से कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो पूछे जाते हैं वही बार बार रिपीट होते रहते हैं। तो हमें फालतू पढ़ने की ज़रूरत नहीं, बस हमको सिलेक्शन से मतलब है कि हमारा जीके में अच्छा स्कोर कैसे हो पाएगा, ठीक है बच्चे। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। नेक्स्ट बच्चे, अब एक तरफ संगठन है और संस्थापक और स्थापना, जैसे सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी संस्थापक गोपाल कृष्ण गोखले, स्थापना 1905। मुस्लिम लीग संस्थापक आगा खां एवं सलीमुल्लाह खां, स्थापना 1906। विश्व भारती कम पूछा जाता है, गदर पार्टी पूछा सकता है, लाला हरदयाल 1913, ये कम पूछा जाता है। खिलाफत आंदोलन इंपोर्टेंट है, संस्थापक अली बंधु, स्थापना 1919। स्वराज पार्टी बारह पूछा जाता है, मोतीलाल नेहरू एवं चितरंजन दास, स्थापना 1923। बच्चे इसी तरीके से आप देखेंगे फॉरवर्ड ब्लॉक बार बार पूछा जाता है और आज़ाद हिंद फौज बार बार पूछा जाता है। फॉरवर्ड ब्लॉक का नाम से पूछा है सुभाष चंद्र बोस और स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस, आज़ाद हिंद फौज रास बिहारी बोस और बच्चे स्थापना 1942। अब देखेंगे ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे, प्रमुख पत्र पत्रिका एवं प्रकाशन वर्ष। एक न एक यहाँ से क्वेश्चन मिलने के चांस रहते हैं। इंडियन रिव्यू पत्रिका, ये पत्रिकाओं के नाम दिए हैं बच्चे, संस्थापक हैं, ये इनके वर्ष हैं और ये स्थान हैं, कहाँ से प्रकाशित हुई थी, ये इनके स्थान हैं। इंडियन रिव्यू, जी ए नेशन 1900 चेन्नई, इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको याद नहीं रखेंगे तब भी चलेगा। वेरी इंपॉर्टेंट पहले ही है, सॉरी दूसरी है इंडियन ओपिनियन, इसके संस्थापक महात्मा गांधी। सन बहुत कम चांसेस सन नहीं पूछी जाएगी, बट ये पूछा सकता है इंडियन ओपिनियन के संस्थापक कौन है, महात्मा गांधी। ये कहाँ से प्रकाशित हुई, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका। क्लियर। इस तरीके से युगांतर आप याद रखेंगे, जो इंपॉर्टेंट है उनके आगे मैं निशान लगा देता हूँ। वंदे मातरम, प्रताप, अल हिलाल, कॉमनवेल, गदर तो आपको पता ही है।
New India, Servant of India, Independent, Navjivan, Young India, Harijan, ये बच्चे सारे इंपॉर्टेंट हैं, ये इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। कॉमनवेल बार बार पूछी जाती है, ये भी पूछ सकता है किस किस लैंग्वेज में है ये। कॉमनवेल तो इनकी लैंग्वेज भी दी है, अंग्रेजी में है। किसकी है? एनी बेसेंट की। कहाँ से बच्चे? मुंबई से। ये आपसे बहुत कम चांस है जो सन पूछा जाए। न्यू इंडिया किसकी है? आप कहेंगे एनी बेसेंट की। लैंग्वेज पूछ सकते अंग्रेजी में है। Servant of India Srinivas Shastri की। Independent independent Motilal Nehru. Navjivan Mahatma Gandhi. Young India Mahatma Gandhi. बच्चे याद रखें कि न्यू इंडिया है एक young India, new India Annie Besant की और यंग इंडिया महात्मा गांधी की है। क्लियर है? नेक्स्ट देखेंगे भारतीय इतिहास के प्रमुख युद्ध। भारतीय इतिहास के प्रमुख युद्ध बच्चे, युद्ध भी आप देखेंगे एक ना एक क्वेश्चन युद्ध से बन जाता, तो इंपॉर्टेंट हमको याद रखने, वरना इतने सारे हम कहाँ तक याद रख पाएंगे। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट हम याद रखेंगे कलिंग का युद्ध दो सौ इकसठ ईसा पूर्व। कौन विजेता था इसमें? अशोक। किसको पराजित किया था? कलिंग नरेश को। ये पूछा है कलिंग के युद्ध किस किस के बीच हुआ था? अशोक और कलिंग नरेश के बीच। कौन विजय हुआ? अशोक। कब हुआ था ये? दो सौ इकसठ ईसा ईसा पूर्व, ठीक है। नेक्स्ट याद रखेंगे तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ? ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में। पृथ्वीराज पृथ्वीराज चौहान पहले विजय हुआ था बच्चे, पहले युद्ध में मोहम्मद गोरी हार गया था। सबसे पहले क्वेश्चन आपसे क्या बन सकता है? तराइन का प्रथम युद्ध किस किस के बीच हुआ था? पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच। विजय कौन हुआ था इसमें? पृथ्वीराज चौहान। कब हुआ था ये युद्ध? ग्यारह सौ इक्यानवे। तराइन का द्वितीय युद्ध आपसे पूछा जाए ग्यारह सौ बयानवे में, किसके? मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के। द्वितीय युद्ध में जब हुआ था बच्चे से मोहम्मद गोरी विजय हुआ था, याद रखेंगे। चंदावर का युद्ध याद रखेंगे किस किस के बीच हुआ था? मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच। विजय कौन हुआ था? मोहम्मद गोरी विजय हुआ था। ये विजय वाले हैं बच्चे, और जो हारा था वो ये हैं। पानीपत का प्रथम युद्ध अगर आपसे पूछा जाए तो आप कहेंगे सर पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच कौन विजय हुआ था? बाबर विजय हुआ था। इसी तरह खानवा का युद्ध आपसे पूछा जाए तो मैं इंपॉर्टेंट को आपको टिक कर देता हूँ, वो आपको याद रखने हैं। खानवा का युद्ध, चंदेरी का युद्ध, घाघरा का युद्ध और चौसा का युद्ध, यहाँ तक। और पानीपत का द्वितीय युद्ध, तालीकोटा का युद्ध और हल्दी घाटी का युद्ध। बच्चे ये तो इंपॉर्टेंट ही है, बार बार पूछे जाते हैं। और आपको क्या है, प्लासी का युद्ध याद रखना है और पानीपत का तृतीय युद्ध, बस आपको इतना याद रखना है, ठीक है। इन युद्धों को आपको जरूर याद रखना। एक साइड अभी पेपर पर लिखेंगे और आज आपका काम है कि युद्ध आपको सभी याद कर लेने, क्योंकि एक क्वेश्चन बनने के चांस रहते हैं। नेक्स्ट देखेंगे बक्सर का युद्ध याद रख सकते हैं बच्चे, और इतना इम्पोर्टेंट कोई है नहीं, और आपको याद करने की इनकी ज़रूरत नहीं है, बस बक्सर का युद्ध आप याद रखेंगे, वरना युद्ध इतने सारे हैं कहाँ तक याद रखोगे आप, जबकि ये पूछे भी नहीं जाते हैं। और आप ये तो सब जानते ही हैं, भारत चीन युद्ध, भारत पाक युद्ध, भारत पाक युद्ध, ठीक है, ये आप सब जानते ही हैं। अब कांग्रेस के महत्वपूर्ण अधिवेशन, जो कांग्रेस के अधिवेशन हुए थे, सबसे पहले तो आपको पहले ही पता होना चाहिए अठारह सौ पिचासी में कहाँ, मुंबई में, अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी। दूसरा जो हुआ था कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन अठारह सौ छियासी कलकत्ता में, इसके अध्यक्ष दादाभाई नौरोजी। बच्चे अठारह सौ सतासी में कहाँ हुआ था? मद्रास में, इसके अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी। बच्चे अठारह सौ अठासी में जो हुआ था इलाहाबाद में, इसके अध्यक्ष जॉर्ज यूले। क्लियर है? तो इस तरीके से आप इन अधिवेशन को याद रख सकते हैं, वरना जो इम्पोर्टेंट है केवल वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो आप यही याद रखेंगे अठारह सौ पिचासी, उसके बाद यूपी वालों के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है अठारह सौ अठासी, उसके बाद बच्चे आपको याद रखना है अठारह सौ छियानवे कलकत्ता, उन्नीस सौ पाँच, उसके बाद बच्चे उन्नीस सौ सात, उन्नीस सौ नौ लाहौर में। बच्चे, और याद रखेंगे उन्नीस सौ सोलह लखनऊ अंबिका चरण मजूमदार। उन्नीस सौ सत्रह वाला याद रखेंगे बच्चे, उन्नीस सौ सत्रह में कलकत्ता में अधिवेशन जो होता उसकी अध्यक्षता किसने की थी? एनी बेसेंट ने। बच्चे उन्नीस सौ उन्नीस का याद रखेंगे, उन्नीस सौ उन्नीस का अमृतसर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? मोतीलाल नेहरू ने। बेलगांव का याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है बच्चे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। यूपी वाले इसको भी याद रखेंगे, कानपुर को। उन्नीस सौ उनतीस याद रखेंगे, उन्नीस सौ इकतीस याद रखेंगे। फैजपुर पूछा था बच्चे, उन्नीस सौ सैंतीस फैजपुर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? हरिपुरा बच्चे याद रखेंगे आप।
इसको याद रखेंगे अब्दुल कलाम आज़ाद। बच्चे यूपी वाले इसको याद रखेंगे। मेरठ में 1946 में जो हुआ था, इसकी अध्यक्षता किसने की थी? बस ये आपको याद रखने हैं, क्लियर है। अब बच्चे महाजनपदों की राजधानी एवं क्षेत्र, ये भी क्वेश्चन बन जाता है। महाजनपद दिए हैं इधर, उनकी राजधानी है, और ये याद रखने की आपको ज़रूरत नहीं है, बस आपसे राजधानी पूछी जाती है। आपसे पूछा जाएगा गंधार महाजनपद जो है उसकी राजधानी तक्षशिला, मत्स्य जो है बच्चे उसकी राजधानी क्या है विराटनगर, काशी जो है उसकी राजधानी वाराणसी, वत्स जो महाजनपद है उसकी राजधानी कौशाम्बी, मल्ल जो है बच्चे उसकी कोसावती, कौशल जो है उसकी श्रावस्ती है, पंचाल, अहिछत्र या काम्पिल्य है। चेदी बस्ते आपसे पूछा जाएगा, चेदी जो महाजनपद है उसकी राजधानी शक्तिमती, कुरु इंद्र इंद्रप्रस्थ, कंबोज, हाटक, सूरसेन जो महाजनपद है बच्चे आप याद रखेंगे, ठीक है। महाजनपद जो है सूरसेन, इसकी राजधानी अगर आपसे पूछी जाए तो आप कहेंगे मथुरा। अंग महाजनपद जिसकी राजधानी चंपा। मगध अगर आपसे पूछा जाए तो आप कहेंगे गिरिव्रज या राजगिर, जो भी ऑप्शन मिलता है। बज्जी महाजनपद की राजधानी वैशाली, या ऑप्शन में इनमें से कोई भी मिल जाए। अवंती महाजनपद उसकी राजधानी उज्जैन या महिष्मती। अस्मक महाजनपद की राजधानी पोटली या पोतन। क्लियर है बच्चे, ये आपके याद होना चाहिए, क्वेश्चन बनने के पूरे चांस रहते हैं। अब बच्चे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख केंद्र जो थे और उसके नेतृत्वकर्ता, यहाँ से क्वेश्चन बनने के चांस रहते हैं। या आपसे ये ब्रिटिश नेतृत्वकर्ता आपको याद नहीं करने, भारतीय रखने हैं। कानपुर अगर आपसे पूछा है, कानपुर जो था, कानपुर केंद्र, भारतीय नेतृत्वकर्ता कौन था कानपुर का, तो नाना साहब तात्या टोपे, ठीक है। इलाहाबाद का बार बार पूछा था लियाकत अली, इलाहाबाद का लियाकत अली, दिल्ली का बहादुर शाह जफर द्वितीय, ये जो ऑप्शन मिल जाए, ठीक है। सैन्य सैन्य नेतृत्व जो किया था वो किसने किया था, वक्त खाने, पर आपको ऑप्शन में एक ही मिलेगा, आपको परेशान नहीं होना है, ठीक है। झांसी का आप सभी जानते हैं रानी लक्ष्मीबाई, लखनऊ का आप जानते हैं बेगम हजरत महल, जगदीशपुर का आप जानते हैं कुंवर सिंह, फतेहपुर का अजीमुल्ला। फतेहपुर का बच्चे किसने किया था, अजीमुल्ला ने। क्लियर है। अब बच्चे आगे देखेंगे, ऋग्वैदिक कालीन नदी, प्राचीन नाम आधुनिक नाम, मतलब पुराना नाम हमसे पूछा जा सकता है कि ब्यास नदी का पुराना नाम क्या है, तो आप कहेंगे बिपाशा, ठीक है। पुराना नाम भी कई बार हमसे पूछ लेता है। रावी नदी का पुराना नाम पुरुषणी, गंडक का सदानीरा, झेलम का बितस्ता, घग्गर का दृशदत्ती, सतलज का सतुद्री, चिनाब का अस्किनी, गोमल का गोमती। इस तरीके से बच्चे आपको नदी का प्राचीन नाम भी या पुराना नाम किसी का कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है। या तो अस्कनी दे देगा, आपसे पूछ लेगा इसका बताओ आपको आधुनिक नाम क्या है, या तो आपको दे देगा बिपाशा का आधुनिक नाम क्या है, तो आप कहेंगे सर ब्यास। अगर दे दिया ब्यास नदी है इसका प्राचीन नाम क्या है, तो आप कहेंगे सर बिपाशा। क्लियर है बच्चे? तो ये हमारी Complete History हो जाती है। अगर किसी बच्चे को कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आपसे रिक्वेस्ट करूंगा बस आप हिस्ट्री में इतना पढ़िए, और मैं प्लेलिस्ट बना रहा हूँ, इस वीडियो को प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगा और जितने भी जीएस आपको पढ़ाने वाला हूँ कंप्लीट सिलेबस वो आपकी प्लेलिस्ट में ऐड होती रहेगी। जो यूपी police वाले बच्चे हैं और यूपीएसआई मतलब यूपी से रिलेटेड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए यूपी जी के अलग से मैं पढ़ा दूंगा, आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना है, ठीक है। और एक नंबर दिया है, दिया हुआ है नीचे, उस पर आप मुझसे कोई भी क्वेरी पूछ सकते हैं, व्हाट्सएप पर मुझको मैसेज कर सकते हैं। बस बच्चे इतना कहूँगा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।